हेलो माइड एरे स्टूदेंट्स वेलकम टो गेट अगेडमी और हमारे पास एक अगला कुशन आ रहा है सिविल ब्रांच में मैथमेटिक्स की बात चल रही है यहाँ पर फॉरनून सेशन की और अभी आफ्टरनून वाला पेपर अभी चल रहा होगा तो आफ्टरनून वाला तो Taylor series का formula पूछा है clear अब Taylor series के formula में simple series में बता दू Taylor series basically है क्या what is the Taylor series it is only applicable for the differential function if the function is differentiable you can apply Taylor series and what is the Taylor series what is the Taylor series the Taylor series what it is the expansion right in the ascending order of x with the successive derivatives as a coefficient तो successive derivatives coefficient चीए इसमें बात कर ले तो Taylor series में सारी की सारी series में हर एक टम मेरे पास coefficients का positive होता है तो चुप चाप पहले तो negative वाले को delete मार देते हैं यह गया और यह गया simple है भी यह फंडा इतना clear तो यह दोनों तो possible होने से रहा तो B चले गया हमारे पास और C चले गया हमारे पा सादू कि Taylor series expansion जो मेरे पास होता है वो function के derivative upon उसके factorial के form में हमारे पास expansion मिलता है जो भी Taylor series गया McLaurin series का जो expansion होता है वो factorial हमारे पास series के form में आता है तो यहाँ पर हमारे पास non factorial terms हमारे पास थे यहाँ पर 3 था यहाँ पर हमारे पास factorial terms है तो obvious ही बात है एक ही बात नहीं करूँगा मैं सीधे सीधे मैं बात करने वाला हूँ D की अगर आप किसी भी बी वी रमवन ना सर की बुक खो ले या बीयस गरेवाल सर की बुक खो ले किसी भी बुक को उठा के आप चेक करेंगे तो हमारे पास यह वाला question मेरे को टेलर सीरीज ऐसा दिया हुआ यह page start है टेलर सीरीज आपर दिया हुआ आपके पास जो formula लिखा हुआ वह exactly यह formula लिखा हुआ basically पूछा क्या है टेलर सीरीज का formula पूछा है thank you so much